सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। फिर हाजिर हैं नई अपडेट के साथ। अपडेट है, हरियाणा में बीपीएल परिवारों के अविवाहित पुरुष और महिलाओं को मिलेगी सत्ताईस सौ पचास रुपये मासिक पेंशन। आपको बता दें, जिस प्रकार से हरियाणा में बुढ़ापा पेंशन हो, चाहे विधवा पेंशन हो या दिव्यांग पेंशन हो, इन्हीं की तर्ज पर अब बीपीएल परिवार के अविवाहित पुरुष और महिलाओं को सरकार पेंशन देने वाली है, जो सेम सत्ताईस सौ पचास रुपये बुढ़ापा पेंशन मिल रही है उसी की तर्ज पर। उसके लिए क्या क्या कंडीशन लगाई गई है, क्या आपकी आयु होनी चाहिए, पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो एक बार हम आपको बता देते हैं, मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में की घोषणा, उम्र 45 साल से 60 साल के बीच होनी चाहिए। आपको बता दें, इस योजना का लाभ लेने के लिए आपकी जो आयु है वो 45 साल से 60 साल के बीच में होनी चाहिए। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने घोषणा की है, प्रदेश के एक पॉइंट अस्सी लाख रुपए तक के बीपीएल परिवार के अविवाहित पुरुष और महिलाओं को सत्ताईस सौ पचास रुपये मासिक पेंशन मिलेगी। यह पेंशन 45 साल से 60 साल के बीच के लोगों को मिलेगी। उन्होंने एक अन्य घोषणा की है कि जिस विधुर की व्यक्तिगत सालाना आय तीन लाख रुपए तक है, उसे सत्ताईस सौ पचास रुपये पेंशन मिलेगी। आपको बता दें भाई, विधुर जिस भी व्यक्ति की पत्नी गुजर जाती है उसके बाद उसे विधुर बोला जाता है, तो उनको भी पेंशन मिलेगी। उसके लिए आपकी आयु चालीस साल से साठ साल होनी चाहिए और आपकी जो इनकम है वो तीन लाख तक वैध मानी गई है। उसके अलावा जब दोनों मामलों में आपकी आयु साठ साल से ज़्यादा हो जाएगी तो आपकी जो पेंशन है वो बुढ़ापा पेंशन में कन्वर्ट हो जाएगी। ये भी मुख्यमंत्री ने साथ के साथ में घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने यह घोषणा वीरवार को यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में की। उन्होंने कहा कि परिवार पहचान पत्र के डाटा के अनुसार बीपीएल परिवारों में लगभग पैंसठ हज़ार ऐसे लोग हैं जो अविवाहित है, यानी जिनकी शादी नहीं हुई है। वो टोटल पूरे हरियाणा में ट्रिपल पी के डाटा के अनुसार पैंसठ हज़ार पर जो लोग पाए गए हैं, जबकि तीन लाख रुपए तक की आय वाले परिवारों में लगभग सत्तावन सौ लोग विधुर हैं, यानी जिनकी पत्नी की डेथ हो गई है तो उनकी जो टोटल संख्या वो सत्तावन सौ यानी पाँच हज़ार सात सौ ऐसे लोग मिले हैं। इसी तरह लगभग इकहत्तर हज़ार लोगों को जुलाई 2023 से यह पेंशन मिलेगी। इस योजना का लाभ है जो जुलाई से मिलना शुरू हो जाएगा। तो ये जो बड़ी घोषणा है हरियाणा सरकार ने की है, बुढ़ापा पेंशन की तर्ज पर अब हरियाणा में जो अविवाहित पुरुष और महिलाएं हैं जिनकी आयु पैंतालीस साल से साठ साल के बीच है, उन सभी को अब हरियाणा में जो पेंशन है वो मिलनी शुरू हो जाएगी। जुलाई से इसका लाभ ये सब उठा पाएंगे। उसके लिए हमने जो कंडीशन बताई है उसका जो पालन है उन्हें करना होगा। तो यही जानकारी इस वीडियो में देनी थी। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद साथियों, वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो।